गुड मॉनिंग स्टूरेंट्स आज हम पढ़ने जा रहे हैं शितिज गदे खंड के चैप्टर नमबर थ्री जिसका शीर्शक है लखनवी अंदाज इसके लेखक यशपाल जी हैं और सबसे पहले हम लेखक के बारे में पढ़ेंगे हिंदी के यशपाल का जनम 1903 में पंचाब के फिरोधपुर चामनी में हुआ था इनके पिताजी हीरालाल हिमाचल परदेश के हमीर पिर जिले के भूपल गाव के निवासी थे जहां वे छोटी सी दुकान चलाते थे इनकी माता एक अनाथाले में अध्यापिका थी माता स्वयम को 84 के मंत्रियों की वंशज मानती थी संभवताय यही कारण है कि प्रेमा देवी नोकरी करके अलग रहने लगी थी पतिक इम्रित्यू के पश्चात उनका कांगडा में आना जाना प्राय समाप्त हो गया यश्पाल जी की अरंबिक शिक्षा कांगडा में हुई थी और उन्हें दयानन सरस्वती का सच्चा सिपाही बनाना ही उनकी मा का मेन उदेश्य था इसलिए उन्होंने बाद में लहोर के नेशनल कॉलिज से बिये किया यहीं पर रहते हुए यश्पाल जी करांतिकारियों के संपर्क में आए ऐसे होग अंदोलन में भी उन्होंने बढ़ चल कर भाग लिया और इसके बाद उनका रुझाव जो थाल लेखन के प्रति हो गया वो जहते थे कि मैं कुछ लिखूं मतलब देश की आजादी से संबंदित कुछ लिखूं तो ऐसे ही सबसे पहले उन्होंने अपनी बात जो है एक पत्रिका से की विपलव नामक पत्रिका निकालना उन्होंने अरम किया और फिर लिखने के लिए उन्होंने लगातार संख़र्श किया और बाद में उन्होंने बहुत सारी रचनाएं लिखी जिनमें लोहे की दिवार के दोनों और रहा बीती आदी पर मुख हैं और इनके मुखे उपनियास हैं अमिता, दिव्या, जूठा सच, आदी तो ये तो था लेखक के बारे में अब हम चलिए, अब हम पाट के और बढ़ते हैं जैसा कि मैं पहले ही पाट के शिर्शक के बारे में बता चुकी हूँ लखनवी अंदाज लखनवी अंदाज जैसे की नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि कहानी का लखनव से संबंध होगा जी हाँ, लखनव का अंदाज, लाइफस्टाइल क्यों मशूर है? क्योंकि लखनव को कभी नवाबों का शेहर कहा जाता था वहाँ के रईस ही नवाब हुआ करते थे उनके रहने सहने का ढ़ंक अलग होता था वहाँ के शिष्टाचार की मिसाले दी जाती थी और ऐसे ही इस कहानी में भी लेखक ने ऐसी नवाब को कहानी का विशे बनाया है जो लेखक के समक्ष अपनी नवाबी का परदर्शन करते हुए खीरे की फांकों को खाने की जगा सूंकर रसा स्वादन करता है रसा स्वादन मैंने होता है कि किसी भी चीज को सूंकर उसके स्वाद का अनभव करना और सूंगते हुए खीरे की एक-एक फांक को खिड़की के बाहर फैंता जाता है ऐसा करके वो डकार लेकर वह त्रिप्त होने का नाटक करता है त्रिप्त का मतलब है जब आपकी भूख शान्त हो जाती है उसके इस वहवार से लेकर सोउता है कि इस तरह तो बिना घटना विचार और पात्रों के नई कहानी भी लिखी जा सकती है लेकर अपनी मितव्यृ परव्रीती के कारण मितव्यृ होता है कम बोलना कम बोलना वैसे तो इसका मेनिक होता है कि कम खर्च करने वाला लेकिन इसमें मित व्याई कम बोलने वाला परवृति के कारण सेकंड क्लास में यात्रा नहीं करना चाह रहा था फिर यह सोचकर कि भीड से भी बच जाएगा कहानी के संबंध में भी सोच सकेगा और उसे प्राकृतिक द्रिशे खिड़की से देखने को मिल जाएंगे अतै वह सेकंड क्लास का ही टिकेट ले लेता है गाड़ी छूट रही थी भाग कर सेकंड क्लास के डिबबे में चड़ गया लेखक को अनमान था कि डिबब खाली होगा लेकिन उसने देखा कि एक बर्थ पर लेखक के नवाबी अंदाज में एक सफेद पोश सजन पालती मारे बैठे हैं जिनके सामने तोलिय पर दो खीरे रखे हुए हैं लेखक का सहसा आजाना सहसा मैंने अचानक आजाना उन्हें अच्छा नहीं लगा नवाब साहब ने लेखक के प्रती कोई रूची नहीं दिखाई और ना लेखक नहीं प्रीचे करने का प्रयास किया लेखक ने उनकी तरफ से आखे जुरा ली लेखक सामने बैठे नवाब सहब के बारे में सोचने लगा कि नवाब सहब ने किफायत की दिरिश्टी से सेकिन क्लास का टिकट खरीदा होगा और यहाँ पर किफायत शब्द आया है किफायत मित वेता यानि कि वही बात आ गई जो मैं पहले मीनिंग बता चुकी हूँ कि कम खर्च करने वाला उसके बार क्या कहते हैं लेखा कहां पर कि सफर का वक्त काटने के लिए उन्होंने खीरे खरीदे होंगे लगता है अब उन्हें किसी के सामने खीरा खाने में संकोच लग रहा है नवाब साहब खिड़की के बाहर देखते रहे और स्थिती पर विचार करते रहे अचानक भाव परिवर्तन करते हुए लेखक से खीरा खाने का शोक फर्माने के लिए कहा शोक फर्माना किसी को कोई भी चीज खाने के लिए पूछना लेखक को नुवाब सहाब का अचानक भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा और लेखक ने शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि शोक फरमाएं कि आप ही खाएं न्वाब साहब कुछ और देर खिड़की के बाहर देखकर कुछ निश्चे कर नीश्चे रखे पानी से भरे लोटे से खीरे को धोया तोलिये से पोँचा और फिर जेब से चाकू निकाला उनके सीरे काटे जाग निकाली और फिर काट कर उन्हें बड़े ही करीने से अच्छे ढंग से उन्हें तोलिये पर रखा नवाब साहब ने फांको के उपर जीरा मिला नमक और लाल मिर्च छिड़क दी लेखक उनकी भाव भंगिमा देखे जा रहे थे उनकी भाव भंगिमा से लेखक को स्पष्ट हो रहा था कि नुवाब सहाब के मुँँ में खीरे के रसा स्वादन की कलपना से ही पानी आ रहा है रसा स्वादन होता है कि किसी भी चीज को सुनकर उसके स्वाद का अनभव करना एक बार नुवाव सहाब ने फिर लेखक की और देखा और कहा शोक फरमाएं लखनों का बालम खीरा है नमक मिर्च छिड़क दिये जाने पर ताजे खीरे की पन्यारी फांके देखकर लेखक के मूँ में भी पानी आ रहा था पन्यारी यानि की जो खीरे से पानी निकलता है इसलिए रस जो होता है उसे का गया है पन्यारी फांके देखकर लेखक के मूँ में भी पानी आ रहा था लेकिन पहले पूछने पर इंकार कर चुके थे इसलिए कुछ सोचकर आतम सम्मान रगते हुए शुक्रिया कहकर कहा मेरी मेदा जरा कमजोर है आप ही शोक फर्माएं मेदा मैंने मतलब आपका लिवर कमजोर है आपको पचे का पचता नहीं है तो इसलिए आपने ये कहा कि मेरा मेदा ज़रा कमजोर है आप ही शोक फरमाए फिर नौाप साहब ने क्या किया कि नमक मिर्च लगी हुई खीरे की फांक की और एक बार फिर देखा फिर खिड़की के बाहर देखा दिर्ग श्वास लिया दिर्ग मैंने उता लंबी सांस लेना फिर एक एक फांक उठाई होटों तक ले गए सुंगा स्वाद के अनंद में पल के मूंद गई मूंग में भर आए पानी को गले में उतार लिया और फांकों को एक एक करके सुंग कर बाहर फैंकते गई उसके बाद तोलिये से हाथ और होट पूच कर गर्व से लेखक की और देखा इसमें देखो क्या किया अन्वाब साहब ने कि खीरे बड़े अच्छे तरीके से काटे नमक मिर्च लगाया उन्हें तरीके से रखा तोलिये पर फिर उन्होंने केवल उन्हें सुंगा और सुंकरी उसके स्वाद का अन्भव किया और फिर उन्हें बाहर फैंक दिया फिर क्या कहते हैं नुआब साहब खीरे सुंकर और फैंक कर हाथ मूँ पहुचकर लेट गए मानो इस काम में वे ठक गए हों लेखक नुआबी परक्रिया को देखकर शरम महसूस कर रहा था और सोच रहा था कि खीरों के प्रयोग की नई परक्रिया अच्छी जरूर कही जा सकती है किन्तु क्या इस थरीके से उधर की तृप्ती हो सकती है उधर मैंने होता है पेट आपको भूख लगी हो आपके सामने खाना रखा जाता है आप उस खाने के इच्चुक हैं क्योंकि बूख लगी आपको लेकिन फिर क्या आप इस परकार से जैसा कि नवाब साहब ने किया इस परकार से आप अपनी भूखशान्द कर सकते हैं नहीं इसलिए लेखक ने कहा कि उधर की तृपती नहीं की जा सकती केवल आप भोजन सामने रखाएं आप उसे देख रहे हैं उसे मुँ में डालने के लिए लेकिन सूंकरी उसे वापिस रख देते हैं इससे आपका पेड त्रिप्त नहीं होगा यानि कि भूख शांत नहीं होगी इसके लिए क्या होगा अपनी भूख शांत करने के लिए आपको खाना तो पड़ेगा तो लेखा कहते हैं कि क्या इस तरीके स से उदर की त्रिप्ती हो सकती है इसी बीच नवाब सहाब को डकार आया और लेखक की और देखते हुए कहा खीरा लजीज होता है लेकिन होता है स्कील यानि कि खाने में सक्त है यानि कि मुझे पच्टा नहीं है मेरे मेदे पर बोज डाल देता है ना परचने के कारण मैंने इसके रस का अनभव किया और अपने भूख शान्त कर ली तो यह सब देकर लेखक को लगा कि अगर बिना खाय नवाब सहाब अपनी भूख शान्त कर सकते हैं स्वाद का अनभव कर सकते हैं तो क्या बिना विचार घटना और पात्रों के केवल लेखक की इच्छा मातर से नई कहानी क्यों नहीं बन सकती लेखक के इस कहानी से स्पष्ट हो गया कि बिना घटना पात्रों के भी केवल लेखक की इच्छा मातर से यानि कि लेखक अगर जो कुछ भी सोच ले उससे व्य कहानी का निर्माण यानि कि कहानी को रच सकता है लिख सकता है बच्छो इस पार्ट के माध्यम से एक बात और उभर कर हमारे सामने आती है वो है दिखावा क्या दिखावा करना हमारे लिए फाइदेमंद है नहीं क्योंकि बेटा जो दिखावे की परवरीती होती है दिखावा करने की जो आदत होती है वो हमें हमेशा पीछे की और ले जाती है कैसे माल लीजिए आपके प्रोस में किसी ने बड़ी गाड़ी ले ली बड़ी गाड़ी खरीदी उन्होंने क्योंकि उनका बजट एलो कर रहा था उनकी पॉक्ट एलो कर रही थी लेकिन उसकी देखा देखी में आप भी अपने घर में गाड़ी लाना चाहते हैं पैसे नहीं हैं तो दिखावा दरने के लिए आप बाजार से कार ले आते हैं कैसे लाते हैं कर्ज उठा कर जबकि कर्ज लेना गलत माना जाता है क्योंकि अगर जहां जरूरी है हमें लगता है कि इसके बगएर हमारा काम नहीं हो सकता हमारा गुजारा नहीं है तो तो हम उस चीज़ को लेने के लिए कोशिश करें लेकिन जब उस चीज़ के बगार हमारा गुजारा असानी से चल रहा है तो हमें ये नहीं करना चाहिए दिखावे के कारण हमने कार्टों खरीद ली करज उठा कर ली लेकिन समय पर हम करज नहीं चुका पाए तो उससे क्या होगा आपके पेरेंस को दिक्कत होगी आपको दिक्कत होगी और कहीं न कहीं आप लोगों को शर्मिंदा भी होना पड़ता है दूसरों के सामने तो इसलिए दिखावा जो है वो हमारे लिए सही नहीं है हाँ जब कभी हम हमारे पास पैसे आ जाएं तो हम अपने शोग पूरे कर सकते हैं और सिर उठाकर चल सकते हैं और मतलब हमारे जीवन में दिखावे की परवरीती जो है हमें हमेशा पीछे की और ही लेकर जाती है इसलिए हमें दिखावा नहीं करना चाहिए